Hello friends and welcome back to our channel Tech Fever. So आज के इस video में हम लोग करेंगे कंपैरिजन realme का लेटेस्ट लॉन्च फ़ोन जो कि है realme five Pro, और इसका हम लोग करेंगे कंपैरिजन Vivo के फ़ोन से जो कि है vivo Z one Pro। So Realme का ये फ़ोन आज जो कि है ट्वेंटी एथ अगस्त को लॉन्च हुआ है और वहीं Vivo का जो Z one Pro था वो लॉन्च हुआ था करीब आज से एक महीने पहले। Vivo का ये जो फ़ोन आया था तो जब ये आया था तो उसने काफ़ी ज़्यादा हाइप क्रिएट की थी और वहीं दूसरी तरफ Realme के जो भी फ़ोन्स आते हैं तो Realme famous है सबसे कम कीमत में सबसे ज़्यादा स्पेसिफिकेशन देने के लिए। तो आज ये वीडियो आप देखते रहिए। इस वीडियो में हम लोग करेंगे फुल डिटेल कंपैरिजन इन्हीं दोनों ब्रांड न्यू फ़ोन्स का जो कि है realme five Pro और vivo Z one Pro। तो चलिए आज का ये बैटल ऑफ प्रो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करें अगर डिज़ाइन की तो बैक में जो है दोनों ही फ़ोन्स में आपको पॉलीकार्बोनेट डिज़ाइन मिल जाता है, जिसमें कि वो वो vivo Z one Pro में आपको ग्रेडियंट डिज़ाइन मिल जाएगा और वहीं दूसरी तरफ realme five Pro में है एक डायमंड कट डिज़ाइन और दोनों ही डिज़ाइन देखने में काफ़ी अमेजिंग लगते हैं। और वहीं अगर बात करें फ्रंट पैनल की, फ्रंट में realme five Pro में आपको मिलेगा सिक्स पॉइंट थ्री इंचेस का डिस्प्ले और वहीं vivo Z one Pro में है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस का डिस्प्ले। Vivo Z one का डिस्प्ले थोड़ा सा बड़ा है और इसी की वजह से ये फ़ोन भी थोड़ा सा बल्कि हो जाता है। और उसी के साथ साथ realme five में एक वाटर ड्रॉप नॉच और vivo Z one Pro में एक इन डिस्प्ले कैमरा। दोनों ही फ़ोन्स में I P S panel है, एच डी प्लस डिस्प्ले है और उसके साथ साथ realme five Pro में गोरिल्ला ग्लास थ्री प्लस की प्रोटेक्शन। और वहीं दूसरी तरफ vivo Z one Pro में कोई गोरिल्ला ग्लास तो नहीं है, बट Vivo ने कहा है कि जो जिस भी ग्लास की प्रोटेक्शन उसमें है वो गोरिल्ला ग्लास से कुछ thirty to forty percent better है। अब अगर बात कर लें कैमरास की, realme five Pro का कैमरा एक बहुत ही बड़ा हाईलाइट है, जिसमें कि इसमें ये इंडिया का पहला फ़ोन है जिसमें कि बैक में एक अड़तालीस मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है, जिसमें कि जो प्राइमरी लेंस है वो अड़तालीस मेगापिक्सल का है और ये आता है सोनी के I M X five eighty six sensor के साथ। और उसी के साथ साथ सेकेंडरी कैमरा है एट मेगापिक्सल का जो कि अल्ट्रा वाइड के लिए है और थर्ड कैमरा है दो मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस है और उसके बाद लास्ट फोर्थ कैमरा है दो मेगापिक्सल का जो कि है डेप्थ सेंसिंग के लिए। और वहीं दूसरी तरफ vivo Z one का कैमरा इससे काफ़ी ज़्यादा नीचे है क्योंकि इसमें बैक में एक ट्रिपल कैमरा सेटअप है, इसमें कि प्राइमरी कैमरा है सिक्सटीन मेगापिक्सल का, सेकंड कैमरा है दो मेगापिक्सल का और थर्ड कैमरा है एट मेगापिक्सल का। अगर बात करें फ्रंट कैमरा की तो realme five Pro में एक सिक्सटीन मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा और वहीं दूसरी तरफ vivo Z one Pro में है एक थर्टी टू मेगापिक्सल का कैमरा। और अभी आप लोग स्क्रीन पे देख ही सकते हैं कुछ सैम्पल्स जो कि इन्हीं दोनों फ़ोन से क्लिक किए गए हैं।
अब अगर एक बार परफॉर्मेंस की बात करें तो ये दोनों ही फ़ोन्स रन करते हैं स्नैपड्रैगन का एक लेटेस्ट प्रोसेसर जो कि है स्नैपड्रैगन सेवन वन टू और ये टेन नैनोमीटर्स की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है। और प्लेटफॉर्म में दोनों ही फ़ोन्स एंड्रॉइड नाइन फाइव पे रन करेंगे और उसके बाद एंड्रॉइड क्यू का अपडेट भी आपको मिल जाएगा। और वहीं Realme five Pro में है ओप्पो का कलर ओ एस सिक्स और vivo Z one Pro में है वीवो का personal Funtouch O S nine. अब अगर मेमोरी वगैरह की बात करें तो दोनों ही फ़ोन्स में आपको ट्रिपल स्लॉट मिल जाते हैं। और इसी के साथ साथ बैटरी में vivo Z one Pro थोड़ा सा आगे निकल जाता है क्योंकि Realme five Pro में है four thousand thirty five M A H की बैटरी और वहीं vivo Z one Pro में है five thousand M A H की बैटरी। और लेकिन vivo Z one Pro में है VOOC three point zero fast charge का सपोर्ट और उसके साथ मिलता है एक ट्वेंटी वाट का चार्जर। और कंपनी क्लेम करती है कि ये जो फ़ोन है थर्टी मिनट्स में फिफ्टी फाइव परसेंट तक चार्ज हो जाएगा। अगर यू एस बी की बात करें तो vivo Z one Pro में आपको मिलेगी माइक्रो यू एस बी, लेकिन Realme five Pro में आपको मिल जाएगा टाइप सी पोर्ट जो कि बन जाता है इसके लिए एक प्लस पॉइंट। और सिक्योरिटी फीचर्स में दोनों ही फ़ोन में आपको फेस अनलॉक का फीचर मिल जाएगा और फिंगरप्रिंट दोनों ही फ़ोन्स में बैक में दिया गया है। सो, अब अगर बात कर लेते हैं इनकी प्राइस की, तो सबसे पहले अगर बात करें Realme five Pro की प्राइस की, इसका जो four G B RAM sixty four G B का वेरिएंट है उसका प्राइस है thirteen thousand nine hundred and ninety nine rupees. और उसके बाद जो अगला वेरिएंट है वो है six G B RAM sixty four G B storage के साथ और इसका प्राइस है fourteen thousand nine hundred and ninety nine rupees. और थर्ड वेरिएंट है eight G B RAM one twenty eight G B की स्टोरेज के साथ जिसका की प्राइस है sixteen thousand nine hundred and ninety nine rupees. ये अगर बात करें vivo Z one Pro के प्राइस की, तो इसका जो बेस वेरिएंट है four G B RAM sixty four G B storage के साथ उसकी स्टार्टिंग होती है fourteen thousand nine hundred and ninety rupees से। और जो उसके बाद सेकेंड वेरिएंट है वो है six G B RAM sixty four G B storage के साथ, इसका प्राइस है sixteen thousand nine hundred and ninety rupees. और अगला वेरिएंट है six G B RAM one twenty eight G B storage के साथ और इसका प्राइस है seventeen thousand nine hundred and ninety rupees. तो ये थी एक डिटेल कंपैरिजन वीडियो इन्हीं दोनों फ़ोन्स की, जिसमें कि मैंने इनकी फुल डिटेल शेयर की है और उसी के साथ साथ कुछ कैमरा सैम्पल्स भी शेयर किए हैं, जिसमें कि कैमरा में तो ऑब्वियसली Realme five Pro का कैमरा काफ़ी बेटर निकल के आता है और परफॉर्मेंस वगैरह भी दोनों की सेम ही है, बट लेकिन फाइनली चीज़ें मैटर करती हैं प्राइस पे, जिसमें कि जो Realme three Pro है वो स्टार्ट हो रहा है फोर्टीन थाउजेंड और Vivo Z one Pro start हो रहा है फिफ्टीन थाउजेंड पे। और जहाँ फिफ्टीन थाउजेंड पे आपको उसका फोर सिक्सटी फोर वाला वेरिएंट मिलेगा, वहीं आपको Realme five Pro का सिक्स सिक्सटी फोर वाला वेरिएंट मिल जाएगा। सो, इस सेक्टर में भी Realme five Pro dominate कर देता है Vivo Z one Pro को। सो overall बात करें तो Realme five Pro हर एक फील्ड में इससे बेटर ही निकल के आता है, एक्सेप्ट बैटरी, क्योंकि बैटरी थोड़ी सी कम है, जिसमें कि Vivo Z one Pro में फाइव थाउजेंड एम एच है और उसमें four thousand thirty five M H है। लेकिन अगर बाकी सारी अदर फील्ड्स की देखें तो तो Realme five एक एज क्रिएट करता है Vivo Z one Pro पे। तो फाइनली I hope कि आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगी होगी, ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। और अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं ऐसी इंटरेस्टिंग टेक रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind, Vande Mataram.
Lucy.